हेलो एबरेबिन, सोगत है आपका अपनी यूटूब चैनल पर मैं हूँ सिफ चोहान मैं वेसिकली वैसे मैस फड़ाता हूँ आपको SSC के लिए मैस फड़ाता हूँ पर आपकी भारी डेमांड की वज़े से मैं आज प्रीविए सेर का पेपर लेकर आया हूँ सब्सक्राइण करें यह सब्सक्राइण को सृवकुन को सौं कशा हएं डे यह सब्सक्राइण में ब्यापम के लिए स्टार्ट करते हैं यह कुशन है प्रीविस एर का यह पेपल है बेस्ट तरीका देखेंगे कि क्या सबसे पहले को पढ़ते हैं कि दिजदी में देखी पहले बीपक सिमेंट 60 क्लोग्राम 85 क्लोग्राम के बैक करीटा है ठीक है 60 kg के बैक खरीता है उसने दो बैक खरीद एक 60 kg का खरीदा दूसरा खरीदा 85 kg को देखिए मैं फिर से बोल रहा हूं किसी भी एक्जाम के लिए आपको तयारी करनी है तो उसका बेस्ट स्टेड़ी होती है उसका प्रिविस एर का फिपल लागा क्योंकि वहां से हमें य आप उसने दो बैक खरीदे एक 60 kg का खरीदा दूसरा करीदा 85 kg का ठीक है बजन का अधिकतब मान जो सिमेंट के बजन के यथार्थ रूप से कई बार माप सकता है मतलब हमें एक ऐसा नम्मर बताना है कि जब हम इन दोनों को देखा जाए तो दोनों को माप सके ठीक है तो द HCF, Highest Common Factor, ठीक है तो इन दोनों की बीच में महत्तम समावर्तक क्या होगा तो 60 का और 85 का अगर आप HCF देखोगे तो आप बोलोगे 5 kg होगा क्योंकि 5 इससे भी डिवाइड होता है और 5 से आप 85 को भी आईजिली डिवाइड कर सकते हैं तो आपका जो अंसर बनेगा वो बन सकते हैं ठीक है 20 kg से को भी आप 85 से नहीं माप सकते क्योंकि यह डिवाइड होता है 17 85 से तो डिवाइड होता है लेकिन 17 को आप 60 से डिवाइड नहीं कर सकते तो आप यह भी नहीं होगा तो आपकी यह वाले option नहीं होगे 3 वाला 1 वाला आपका answer हो जाएगा ठीक है next question देख संख्या आओ का योग 6 है 3 consecutive numbers का सम 66 खिया है इन इन शंख्या मैसे सब से चोटी संख्या गयाद कर दें क्षद higher less number of three numbers बुरह कि सबसे छोटी संख्या कंहों होगी तीन आप consecutive क्रेमिक शंख्या क्या होती है क्रेमिक शंख्या क्यों होती है को इसका कुश्वन गताओं का तरीका की वर कि इनसे कशन कहले तक दूसीं चैसा हूं जैसे इसको छोड करने का यह बंधर टरीका यह होता है कि आप ने माना कि हमारी संख्या है भो है है तो अब इसकी क्रेमिक शंख्या क्या होन गी जाथार नि फद्र एक हमारी होगी हमारी x plus 2, यह हमारी 3 क्रेमिक शंख्या हो गए, आप बोल रहा है कि इन सभी का सम, बोला ना 3 क्रेमिक शंख्याओं का योग तो तीनों का योग, अगर आप तीनों को जोड़ोगे तो क्या आएगा, x, x plus 1 x plus 2 और इन सभी का सम आपको दे रहा है 66, ठीक है अगर आप जोड़ोगे तो x, x और x यह कितना होगे, 3x 1 यहां से 2 यहां से, इनको जोड़ोगे तो आएगा 3, equal to 66 तो 3x का मान हो जाएगा 63 यह 3 इदर माइनस में चला जाएगा तो x का मान हो जाएगा 21 x का मान आजाएगा 21 और आप से पूच रहा था कि सबसे छोटी संक्या क्या होगी तो सबसे छोटी संक्या आपकी क्या होगी x कमान 21 है तो x होगा आपका 21 यह होगा आपका 22 और यह होगा आपका 23 तो सबसे छोटी संक्या पूची तो सबसे छोटी संक्या होगी 21 अगर आपको यहीं पूछ लेता, अगर सबसे बड़ी संख्या क्या होगी, तो आपका आंसर हो जादा 23, ठीक है, तो इस वाले का तो आंसर होगा आपका 21, यह थार्ड वाला ओप्शन का आंसर हो जाएगा, आप देखें, और भी तरीका हो सकता था, इसका simple way में, कि आपको इ लेक्ते की, पहला ओप्शन अगर मिन देखो 23, पहला ओप्शन देखो अगर मैं 22, तो 23 बाली संख्या होगी 24, उसके बाद लोगी 25, अगर आप 23 को ही अगर तीन बाद मानते तो 69 हो जाता, यानि की 22 तो नहीं होता, यूँण की 23 आखी बड़ी संख्या हो जाता, पिर आप आप देखते 25 25 भी नहीं होता क्योंकि 25 को भी अगर आप तीन बार 25 को ही जोड़ोगे तो 75 हो जाता है तो लेकिन आपका सम तो 66 है अब आप पकड़ गेंगे 21 21 को जोड़ोगे तो क्या होगा 21 22 और 23 क्योंकि आपको क्रमक संक्या है न कंट्यूनिय संक्या देख नहीं तो है इसको सॉल्व करने का और easy way में हो सकता है तो आप option से भी देख सकते थे सीधा ठीक है next question की तरह मूप करते है next question यह बहुत अच्छा कोशन है इसको सॉल्व कीजिए ठीक है सिर्फ आप इसमें language देदी आप देखोगे तो question तो बहुत easy है बस बहुत बड़ी ज्यादा दे इसको लोग हो गया उसमें चार अंक का पासवाड है चार अंक का पासवाड है एक है five seven four और एक यहाँ पर अंक ना देके उसने पी दे दिया ठीक है चार अंकों का पासवाड है यह दिए हर प्रीष्ट को यक्षित रूप से याद है उसे याद है ठीक रूप से याद है कि वह है Sankhyya 3 वह वाजत है, मतलर यह किस से विवाजत है? 3 विवाजत है तो सही पासबर्ट प्राप्ट करने के लिए कितने परिक्षन देने की अवश्रक्या था मतलर अगर वह उसको सही पासबर्ट कर रहा है तो इस पीक की स्थान पर क्या क्या आ सकता है? ठीक है? तो ये पूचाए हमसे. अब देखिए सबसे पहले यहाँ पर एक चीज की हमें ज़रुरत पढ़ रही वो क्या? यदा रूप से तीन से विवाजित है, यानि कि अब हमें ये पता होना चाहिए कि तीन से विवाजित संक्या कौम सी होती है? तो हम 3 से बवाजे संख्या कैसे पता करते हैं तो मैंने बताया आपको कि 3 से बवाजेत अगर आप यहाँ चेक करोगे तो 12 12 एक 3 से बवाजेत है 3 से पूंट रूप से बवाज हो जाती है क्योंकि आप 12 को 3 से बवाज करोगे तो कितना आजाता है आपका 4 ठीक है अगर आप देखो के 15 15 को 3 से विवाज़ करेंगी तो आजाता है 4 और बड़ी संख्या लेलो 108 को 3 से डिवाइट करोगे तो आजाता है आपका 36 ठीक है अब ये 3 से विवाज़ संख्या ्ति तो थीन सेविवाजत संख्या को रूज होता है कि अगर आप इनके सम को जोडोगे 2000 के लुश्वोज, 12 के लुश्वोज होगे 12 bereём जोडोगे तो कितना का ईता है तो इनको जोडने पर जो संख्या मिलती आपको वह तीन से प्वाज़त होनी चाहिए अगर वो ऐसा है तो आपकी संख्या भी 3 से विवाज़त होगी जैसे कैसे यहां पर देखिए 1 और 5 का यह कित्ता हो रहा है 6 तो 6 3 से विवाज़त है बिलकुल है तो आपकी संख्या भी 3 से विवाज़त होगी यहां पर देखिए 8 और 1 कित्ता हो रहा है 9 9 3 से विवाज़त हो तो आपके यह संख्या भी 3 से बिवजद होगी आपको यही यहां पर चेक करना है कैसे यहां पर थगे 5 और 7 कितना होता है 12 12 और 4 कितना होता है 16 अब यहां के बैंगा 16 अब आपका बजगया P तो पी के प nettis किया क्या रखोगे कि आपका सरी से डिवाजित हो सकता हैnda जैसे पी के प्लैस पे अगर मैं रखता हूं पिक प्रेस थांगट कि अगर सहा लगा क्विश् conse हम और तो आपका तीन से बवाजित होताया थे च्युंके अथारा थीन से बवाजित होता है तो फिर यह आपकी यह संख्या भी क्या हो जाएगी तीस से ववाज़त हो जाएगी ठीक है अगर दो की जगह पर देखो के फिर रकते हैं अगर मैं 5 तीन के अंटल्रेमेट में चलना है अगर आप 3 रखोगे 16 की जगह एकर 3 रखोगे ये पी की जगह तीन रखोगे तो 16 और 3 किता होता है 19 तीन से बवाज़त नहीं है अगर 16 और यहां पर पी के प्लेस पर अगर रखते हो 5 तो 16 और 5 किता होता है 21 21 बिल्कुल 3 से डिबाड़े चौओवीस भी आपका तीन से बयाज़त है तो आपके ये संक्या भी तीन से बयागँ होगी तो आप देख पार हो के पी के प्लेस पर क्या रख सकते यह अदें आ दो नमबर नहीं ढयांगे याप सिर्फ एक डिजिट भाइगा तो या तो आप रख सकतेे हो टू या तो रख सकते हो या तो रख सकते होगा या तो रख सकते हो यह तो कित Carl करना पड़ेगा सुझी genetic या तो दो हैगा या पांच डीशार came ऐ सकता है या तो तो 2 आएगा पीकी प्लेस पे या 5 आएगा या 8 तीन बार अगर वो कोसिस करेगी तो उसका अंसर आजाएगा मतलब उसका पासवर्ड का जो लोग है वो खुल जाएगा ठीक है नेक्सक्रिशन करें सबसे इसी दा देख कैसे सॉल कैसे किया मैंने पर से वता देता हूं जैसे यह नंबल लगा था था फाइफ सेवन फ़ोर पी ठीक है अब बोड़ रहा कि यह संक्या अगर तीन से विवाजित है तो इसका मतलब इसके डिजिट का जो सम है बो भी तीन से व बभाजित हो सकता है तो 16 में पहले 2-18 आरहा था 16 में 5 जोला तो 21 आरहा था 16 में 8 जोला तो 24 आरह था बस यहीं पॉस्पैलिटियों हो सकते और पी प्लेस पर कोछ रखोंगे तो वह तीन से वह वाजित नहीं होगा नेक्स कुश्चन की तरभ मूँब करेंगे अब यह बनवाई 3 लखा हुआ है उपर लखा हुआ है मतलब यह ऐसे है इस टाइप से 3 4 3 क्यूब रूट है सब्सक्राइब इस टाइप से लखा हुआ है अब यहां पर आप से बूच रहा है अब आपको बताना है इसमें कि रेशनल नंबर क्या है तो सबसे पहले आपको यह पता होना चाहिए कि रेशनल नंबर होते क्या है तो रिश्टर नमबर वो होते हैं, अगर मैं इंदी में बात करूँ तो लिखित में से कौन सी संक्या, एक परमेशंक्या है, परमेशंक्या क्या होती है, परमेशंक्या वो होती है, जिनको आप P upon Q के फॉर्म में लिख सको, वो आपकी परमेशंक्या होती है, P upon Q का मतलब क्या हो रहा है दोनों के प्रॉण में लिख सको यैसे बंभ battle जैसे यॉल रान क法 taking even दंवा भूण I वैंशे डर्मयसंख्या कैसे बन की पॉन में बन लिखितलों कि यह लिख शक्ते हैं सेवन में शंक्या कौन सी तो आप देखोंगे हाँ 243 यहां पर लगा है क्यूब रूट है यहां पर फॉर थरी यहां पर फॉर फॉर्ट्री यहां पर क्यूब रूट है क्यूब मतलब है कि किसी का multiple तीन बार हो जीसे अगर मैं आप से पूछो यह 343 है तो यह सका cube root क्या है कि एसका iska कि इसका आप पूछोगे तो में बताहूं seven होता है seven को अगर आप तीन बार multiply करोगे seven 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 तो आपका three four three भी बगता है तो इसका होगा 7 इसका आप एक्जेक्ट नहीं बता सकते हैं 243 का कोई सा भी क्यूब रूट होता है मतलब कोई सा अगर 216 होता है मतलब 216 होता है 6 का क्यूब तो यहां से अगर 216 होता तो 6 निकलता आपका पर 243 किसी एक्जेक्ट नहीं होता किसी का यहां 543 भी आराम से लख सकते हो तो आपका जो रेशनल नम्मर होगा वो कौन सा होगा 243 क्यूब रूट उफे तो आपका ये आपकी एक परमेशन क्या होगी ये परमेशन क्या क्यों नहीं होगी क्यूब रूट से बाहर ही नहीं आपाएगी और आप इसको अंसर कर सकते हो, next question करेंगी, next question देखिए इस question में क्या होगा, सिर्फ गुमाया है, सिर्फ language को आपको पढ़ना है, वैसे है बहुत easy, सिर्फ language में पढ़ना है, लेंग्विज क्या है इसका, ठीक हिंदी में solve करा रहा हूं, एक भिन का अंस, उसके हर से 5 गुना से 5 अदे के, अब आपको पता होना चाहिए अंस और हर क्या होता है, एक भिन, एक भिन अगर कोई दिया है, आपको यह बनवाई 2 दिया है अगर आपको, तो इसमें अंस क्या होता है, तो अंस होता है आपको उपर वाली संक्या, ठीक है, और हर, हर होती है आपकी नीचे वाली संक्या, ठीक है, इंगलेस में बात करें, तो numerator होता है, अंस को बोलते है numerator, ठीक है, और नीचे वाली संक्या को बोलते है denominator, इतना आपको पता होगा, ए या इनडल होता है ये समझ या अब जो लैंगविज में बोला है उस बेस्वेया आपको सौर करने लैंग्या में क्या एक भंण का अंस उसके हर से अब यहां पर बढ़ लेते हैं पूर कुछ भी उस का बन माल लेते हैं लेट्स आया बन माल रहा हैं तो उसके अब उसने तो क्या होगा उसके हर से 5 से 5 अधिक इसका पांच गुना हों का 5x से 5 अधिक अधिक अपका क्या है अंस में एक भन एक उसके हर से 5 गुन्हा से 5 अधि हैं तो एक भीन के हर से 5 गुणा 5 June kittah होगा 5 x 5 तो whack it comes 5 यह आपकी वंगे बंगे बंग जब बंद्न के अंसे 5 कटाया जाता यह आपकी बंगे अब उसने कि जब आपके विर्णने से पांच घुडाया जाता है या निकि आपकेफंस से ऑस या पकैक जोड़ दिया जाता है तो ब्हिंनका मान चार के बराभर हो जाता है वíll ने किसके बराबर अचार सिंपल और बहुत ही अच्छा क्या सो नहीं सॉल पुछ नहीं किया मैंने इस पहले यह बताया की इंस और हर श्यावता है तो आप एक भुंड में बंभा strikes हो थी यह नीचे वरी शंचयांग की घुन से संग्येस्टे टीट Sun मैं उसके बाद फिर मैं ने जैसा कुशन में लिखाता है कुश्यन में लिखता है जब जता घथा जाता मैंने यह जाताया घथ उसके रोगा तो यह 5 गॉर सब्सक्रेंट थै क्यों छोड जाता है और उसने हर में जोड़ दिया मैंने हर अपना x अकला था उसमें मैंने 5 को जोड़ दिया तो ब्हनने 4 बराबर होता है तो 4 बराबर भिलोगी अब इसको solve करेंगे कैसे solve करेंगे इसका multiplication इसमें चलागा तो 5 x बराबर क्या आएगा आएगा 4x plus 20 ठीक है और इसके बाद अगर आप x निकालोगे तो x कमान आएगा 4x जिदार आएगा तो x x कमान आएगा 20 ठीक है x कमान किता आगे 20 अब देखिए x कमान 20 आगे अब आप से पूछ रहा है तो वास्तिविक भिन क्या की लिए वास्तिविक भिन क्या थी हमारी शुरूबात की भिन क्या थी ये थी है हमारी वास्तिविक इसमें आप क्या करोगे x कमान रख दोगे तो x कमान अगर मैं यहाँ पूट करूँगा तो 5 x की जगह रखेंगे 20 प्लस 5 डिवाइड करेंगे X के जगए रखेंगे आप 20 ठीक है इसको solve करेंगे 5 का multiply 20 में करेंगे तो आएगा 100 100 प्लस 5 होगा तो कित आएगा बंजी रो 5 बंजी रो 5 अपॉन 20 यहां से 5 से कार सकते आप तो क्या बचेगा 21 बटा 4 ठीक है 21 बटा 4 यह आपका answer हो जाएगा कौन सा option है आपका 21 बटा 4 यह वाला answer फोर्थ option हो जाएगा easy था best तरीका था इसको solve करने का बहुत ही simple way में बताया मैं आपको आँगे बढ़ जाएगा next question solve करेंगे देखें यह question को अगर बैसे solve करोगे बहुत हो जाएगा मैं आपको इसको लोंग तरीका भी बताऊंगा और एक शोर तरीका भी बताऊंगा बहुत easy तरीकी से भी आप solve कर सकते हो कैसे पहले question को पढ़ते है उदया प्रती दिन 6 बनबाई 3 घंटे का अध्यान करता है ठीक है प्रती दिन इतने घंटे पढ़ता है ठीक है उसके बाद उसने बोला कि एक साही दो बटा तीन घंटे हिंदी पढ़ता है ठीक है एक साही दो बटा तीन अंग्रेजी पढ़ता है ठीक है उसके बाद यदि वह सेस समय को यानि कि ठुटल गंटे इतने हैं उसमें से इतने गंटे उसने हिंदी पड़ी इतने में वह समय बच्चे समय बराबर भाग को वो घड़त और घञण तो पोछ इस गड़त में कितना समय बया करता है तो पहले तो सबसे पहले आप देखते हैं कि जो उधा है वो टोटल कितने गहंटे पड़ता है तो अगर आप टोटल की बाद करोगे टोटल खंदे कितना पड़रा है 6 1 by 3 अगर इसको fraction बें लखोगे तो कितना आएगा 19 x 3 x 3 में और यहां प्लस बंट करदेंगे तो इतना आ जाएगा अगर आप Hindi में टायम देखोगे तो Hindi में वो कितना टायम दे रहा है ही इंदी में टायम देक रहा है 12 2 by 3 बिलकुर यानि कि अगर आप इसको fraction में लखोगे तो कितना आएगा 5 by 3 अगर मैं अंग्रे जी की बात करो तो अंग्रे जी यानि कि English में वो कितना time दे रहा है English में देख रहा है 1 1 by 3 यानि कि 4 by 3 कितना time वो English में दे रहा है ठीके अब Hindi और English में time दे दिया अब हम देखते हैं कि उसके पास time बचा कितना है तो बचा कैसे निकालेंगे हम देखेंगे कि Hindi और English का total time कितना हो रहा है हम इन दोनों को जोड़ देंगे अगर आप Hindi और English को जोड़ोगे वो इतने हिंटे पढ़ रहा था अब हम देखते हैं उसके पास time कितना बच गया है तो time जो बचा होगा उसको उसने में उस टैम में उसने गड़त को पढ़ा होगा और विग्यां को पढ़ा होगा तो हम देखते हैं उसके पास time कितना बच गया ठीक है तो total घंटे हमारे प तीन यह टूटल टाइम था आपका उसमें से तीन घंटे उसके खर्च होगे तो बचा कितना टाइम दस वटा आप से क्या पूछ रहे है सिर्फ गड़त का ठीके माप देख पा रहो कि इसमें वह दोनों को पड़ रहाहा है और दोनों को एकUIल 10 दे रहा है यानिकी आदा इसका आदा दे रहा है वह गड़त को इसका आदा दे आपको शिर्फ इसका आधा निकालना है अगर आपसे पूछेगा 10 by 3 का आधा क्या होता है तो आप यहां पे लिखिए 10 by 3 का आपको आधा करना है तो इसमें एक बटा दो का भाग करोगे तो यह दो से कटेगा 10 तो कित्ता है का 5 तो आपका बचेगा 5 by 3 इस 5 by 3 को आप इस बे पर से बताता हूं टौत कितने घंटे पढ़ रहा था हो 6 और ँखनटे हुए तो मैं पता चाला हुव हुए 3 मोश इसके बुह जोलने इसमें थे यह जो ठांट अन् लो आपके पास बचा यह जो यह जो टाइम है वो दोनों को दे रहा है किसको इसको गड़त को और विद्याan को अब दोनों को उतिते इक्वरल करें रहा है जैसािंद्ध गड़त के लिए एक उसका आदह समय साइइस के लिए म hablarам तो यह नई होगा तो मैंने इस ने किया इसका आधा निकाल दिया आपको इसका आधा निकाला अगयर दिया तो यहां से नगल आपका ईंश्र थिए चल दो हम इस नेक्स कुष्णुन अपको नेक्स्कूशन, एक आयतारर G PARK, एक आयतार पार्क, 13 सही, एक नाएंटेंटर, नमगा है, ठीक है, 10, एक नाटेंटर, पांच मीटर, टीक है, इसकी परदी, परदी नकालना है, आपको, ठीक है, पैरीमिटर, नकालना है, आगर आपको पड़ेतर हैं रैकिक्ते ऊंगुलर मतलब आयतकाःए अगर बाद करूँ तो इस का इसका फिगर होता है कि इंट यह होती है इसकी के लेंथ और यह थी ब्रेथ पैरिमेटर एक परदी क्या होती, परदी होती है, किसी भी figure की boundary, यह देखो, यह परदी होती, यहां से start करेंगे, यह पूरा complete, यह होगी आपकी परदी, तो आपको इसको ही बताना है, तो परदी का recto angular का जो formula होता है, परदी जो निकालने का होता है, परदी कैसे निकालते हो, तो इसका formula two bracket में L plus B, two bracket में L plus B, L plus B, कैसे, आपको इस पूरे figure को जोड़ना है, तो L, यहां से यहां तक की distance L है, यहां से यहां तक की distance L है, यह B है, तो यह भी आपका क्या होगा, B, तो इन सब को जोड़ना है, यानि कि दो बार L को जोड़ना है, दो बार B को जोड़ना है, तो आप और परदी आपको नकालने तो परदी के निकालने के लिए क्या है आपको एल भी दिया है यह दिया यह यह तेरा सद्व है नंबाए की जगह मैंने लिए 13 सभी डर टी इसको अगर आप अगर अधर विए होगे तो कितना आएगा 40 by 3 कैसे तेरा का मल्डिप्लाइग 3 में उन 40 और एक 40 बटा 3 प्लस ब्रेथ ब्रेथ कितनी है यह चोड़ाई दिया आपको चोड़ाई दिये 10 50 51 बटा पांच यहां पर क्यावन बटा पांच यह चोड़ाई दिया परदी निकालना था सिर्प इस फॉ मैं कितना कास चोड़ाइगा 50 इस 5 का मट्डिप्लाइग उगए इसमैं तो कितना आएगा 200 इसके बाद मैं यह हो 753 यहां पर दोनों को जोड़ाइगे तो कितना है यह चोड़ाइगा 15δα MR म्हां क्यां प्रे श In Blue वै तो यहां लेखो और इसमें भी यह बच गया तो यहां लेखो ठीक दोनों को जोड़ेंगे तो 6 10 7 अपॉं 50 यह 2 बच गया था ना आपका यह 2 इस टूप को यहां लेख दिया हमें और यहां पर यहां पर 2 से मुल्डिप्लाइब कर दें तो आप देखें इन्त को बन आपका यह पहला ओक्शन हो जाएगा ठीक है यह आंसर हो जाएगा 47.09 ने एक प्रॉक्स में देखना था आपको तो लगवा 47.1 आंसर अपका हो जाएगा क्योंकि यह 48 यह तो नहीं होगा 47 इससे जादा है 46 का में तो आपको लगवा 47.09 आंसर आ रहा था तो आप यह आ संख्या को चुना उसमें से तीन बटा चार घटाती है ठीक है उसमें से तीन बटा चार घटाती है और उस संख्या को बारा से गुणा करती है ठीक है सबसे पहले रिया ने एक संख्या को चुना रिया की एक संख्या मालो रिया ने जो संख्या को चुना वह है एक्स ठीक है सखिए उसके बार उस्ने क्या किया उसुंस से तीन बाटा चारा को घटा आती यह संख्या मैंसे तीन बाटा चार को घटाती इए यह जो question होते है नंबर system के इसमें जैसा बोला आपको बसंवा एक का टीक है जैसा जैसा बोलते जाएंगे जैसे पहले संख्या थी संख्या मैंने लग दी यहां पर यह संख्या उसमें से बोला कि तीन बटा चार को घटा दिया ठीक मैंने तीन बटा चार को घटा दिया उसके बाद उस संख्या को बारा से गुणा करती है अब यह संख्या आई है उसमें उसने क्या किया बारा को गु मूल संख्या मैंने क्या मानी थी एक्स यह आपकी मूल संख्या का नौ बटा दो गुना है तो मूल संख्या का मूल संख्या आपकी एक्स उसका नौ बटा दो गुना आपका है बस एक क्वेशन बन गई एक्स कमान पूछ रहा है तो बोल रहा उस संख्या ग्याद की दिए करेंगे सौन कैसे घ्याँ से अब करेंगे यह तो यहां से तीन का भाग भी कर सकते यहां बचीन का चार तीन का यहां भाग कर दोगे तो क्या बचेगा त्री pen change कर रहा हूं है जिससे आपको समन में है ठीक है इसके बाद यह 2 का multiplication यहां हो जाएगा तो बचे 8 हो जाएगा यह 8 हो जाएगा यहां होगा x-3y4 और यहां पर हो जाएगा x का multiply 3 3x 8 का multiply अंदर करोगे तो 8x 8 का multiply इसमें करोगे 4 का 2 का भाग चला जाएगा तो यहां बचेगा 6 यहां हो जाएगा 3x 3x इदर आएगा तो 5x बराबर आएगा 6 तो x का जो मान होगा x का मान क्या आएगा 6 equal to 6 by 5 अगर और भाग करोगे तो इसमें से बचेगा 1.2 5 का बाग 6 में करोगे तो क्या आएगा 1.2 1.2 आपका उप्षण है क्या x कमान ही आजाएगा आपको 1.2 आपका उप्षण है बिल्कुल है second answer हो जाएगा ठीक है ठीक है ठीक यू सो मच और कुशन को इसी करेंगे है अपन और प्रिभी से को आप सॉल्व करेंगे बेस्ट तरीका बताऊंगा मैं आपको सॉल्व करने ठीक यू सो मच मिलेंगे नेक्स वीडियो में ठीक यू